नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका इस YouTube channel Easy Breezy Biology में। आज हम पढ़ने वाले हैं chapter second of class seven science. The name of the chapter is nutrition in animals. Last chapter में हमने nutrition in plants के बारे में पढ़ा था। वहाँ पे हमने देखा था कि plants के अंदर किस टाइप का nutrition होता है, कितने टाइप, कितने मोड्स ऑफ nutrition होते हैं और फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कैसे होता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें हमने उसमें डिस्कस की थी। इस चैप्टर में हम एनिमल्स के अंदर किस टाइप का nutrition होता है ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आप मुझे ये बताओ, plants का nutrition एनिमल के nutrition से कैसे डिफरेंट है? How plants nutrition is different from animals nutrition? Do you know? The answer is, in plants autotrophic nutrition is found and animals are heterotrophic. Means plants अपना फूड खुद से सिंथेसाइज कर सकते हैं, लेकिन एनिमल्स अपने फूड के लिए plants और दूसरे एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं। और, और क्या डिफरेंस है? The nutrients that they take are also different. कैसे? एनिमल्स कौन से न्यूट्रिएंट्स लेते हैं? Carbohydrate, fat, protein, vitamin, minerals, fibre and water. And plants कौन से न्यूट्रिश-, न्यूट्रिएंट्स लेते हैं? कार्बन लेते हैं, potassium, phosphorus, nitrates, water and minerals. ठीक है, तो इस तरीके से एनिमल nutrition और प्लांट nutrition डिफरेंट होता है। Animals can not synthesize their own food, they depend on plants and other animals for their food. Left side में आपको जो दिख रहा है वो क्या है? हर्बीवोर्स है जो डायरेक्टली प्लांट कंज्यूम कर रहा है, और जो राइट साइड में आपको दिख रहा है वो क्या है? कार्निवोर्स है, यानी कि ये हर्बीवोर्स को खाते हैं, यानी ये डायरेक्ट प्लांट कंज्यूम नहीं करते। ठीक है, next, different ways of taking food. अलग-अलग तरीके से फूड लिया जाता है। एनिमल्स अलग-अलग तरीके से फूड को कंज्यूम करते हैं। Different organisms takes food in different ways. तो यहाँ पे जो आपको एक वीडियो दिखाई दे रही है छोटी सी, उसमें क्या है, ये एक हमिंग बर्ड है, एक टाइप का बर्ड है जो क्या कर रहा है, फ्लावर का नेक्टर सक कर रहा है। यानी कि ये इसमें nutrition किस टाइप का है? Humming bird sucks nectar of plants. Plants के अंदर जो नेक्टर होता है, जो उनका रस होता है, उसको ये सक करते हैं और उससे ही अपना nutrition लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है ह्यूमन बींग्स है जो बैठ करके अच्छे से खाना खा रहे हैं। ये क्या करते हैं, human beings use their hands to put food into their mouth and swallow the food after chewing. Human beings क्या करते हैं, फूड को हाथों से तोड़ते हैं, हाथों में रखते हैं और उसको मुंह में लेते हैं, चबाते हैं और उसको फिर स्वेलो कर जाते हैं। ठीक है, तो ह्यूमंस के अंदर कैसा nutrition हो रहा है, ठीक है, ये समझ गए आप। Next, lizards and snakes swallow the animals they prey upon without chewing them. Lizards और स्नेक्स आपने देखा होगा वो क्या करते हैं, एनिमल्स जो भी वो छोटे छोटे इंसेक्ट्स खा रहे हैं या किसी दूसरे एनिमल को खा रहे हैं, वो क्या करते हैं, उसे डायरेक्टली स्वेलो कर जाते हैं, डायरेक्टली निगल जाते हैं, उसको चबाते नहीं हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ आप देखो क्या कर रहा, डायरेक्ट ही ये जो आंट थी इसको डायरेक्ट ही निगल लिया, ठीक है। नेक्स्ट, ये तो ये एक टेबल है, आपकी बुक में भी दिया है करने को, तो ये समझ लेते हैं। नेम ऑफ एनिमल सबसे पहले कॉलम में आपको दिखाई दे रहा है एनिमल्स के नाम, दूसरे में हम देख रहे हैं काइंड ऑफ फूड, किस टाइप का फूड वो खाते हैं और उनमें मोड ऑफ फीडिंग क्या है। कैसे पहला एनिमल हम देख रहे हैं स्नेल। स्नेल किस टाइप का फूड खाता है, ये एल्गी खाता है। एल्गी के बारे में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, जो हमने चैप्टर फर्स्ट वाली वीडियो करी थी उसमें एल्गी के अंदर भी क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, ग्रीन कलर के plants होते हैं, ये भी अपना फूड खुद से सिंथेसाइज कर सकते हैं। तो स्नेल एल्गी को कंज्यूम करता है। कैसे कंज्यूम करता है, स्क्रेपिंग करके। स्क्रेपिंग का मतलब होता है खरोंचना या फिर खुरेदना। तो स्क्रेप करके एल्गी को कौन कंज्यूम कर रहा है, स्नेल। सेकेंड एनिमल है आंट। आंट को आपने देखा होगा, ये क्या खाते हैं, प्लांट प्रोडक्ट्स या फिर छोटे छोटे इंसेक्ट्स को खाते हैं। कैसे खाते हैं, बाइटिंग एंड च्यूइंग, ठीक है। नेक्स्ट है ईगल। ईगल क्या खाता है, फ्लैश यानी कि मांस खाता है। कैसे खाता है, टीयरिंग एंड स्वलोइंग। टीयरिंग का मतलब होता है उसको नोचता है खींच करके और फिर उसे निगलता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड हमने अभी देखा था, वो क्या खाते हैं, नेक्टर ऑफ फ्लावर्स, और उसे कैसे करते हैं, सक करते हैं। नेक्स्ट लाइस। लाइस मीन्स जू। जू क्या करती है, किस टाइप के फूड पे डिपेंड करती है, ब्लड के ऊपर, ब्लड को सक करती है। नेक्स्ट मॉस्क्यूटो। मॉस्क्यूटो बाइट तो आपने देखा ही होगा, वो क्या करती है, या तो बाइटिंग करती है या फिर सकिंग करती है। नेक्स्ट बटरफ्लाई। बटरफ्लाई भी नेक्टर के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए, और इस ये क्या करते हैं, साइफनिंग या फिर सकिंग। साइफनिंग का मतलब होता है सोखना, सक करना एक टाइप से। तो बटरफ्लाई क्या करते हैं, नेक्टर लेते हैं। कैसे लेते हैं, साइफनिंग और सकिंग के through. Next house fly. House fly क्या खाता है, डिकेइंग मैटर, यानी जो खराब हो रही होती हैं चीज़ें, उन चीज़ों को खाता है। और कैसे खाता है, सक करके खाता है। I hope ये टेबल आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट, अब आगे बढ़ने से पहले हम nutrition की डेफिनेशन को फिर से रिवाइज कर लेते हैं। Nutrition क्या था? Nutrition is the process by which organisms take in the food and utilize it in order to survive. Nutrition क्या ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू ऑर्गेनिजम्स फूड को लेते हैं और उसको यूटिलाइज करते हैं, किस लिए, सर्वाइव करने के लिए। So nutrition is the mode of intake of food and its utilization in body, it is called nutrition. ठीक है, तो ह्यूमंस के अंदर अब डाइजेशन कैसे होता है, ठीक है। The food that we eat passes through a continuous canal. हमने देखा कि हमने फूड को कैसे लिया, हाथों हाथों में पहले लिया, उसको मुंह तक पहुंचाया, वहाँ पे हमने क्या किया, उसको चबाया, then swallow किया और अंदर जाके फूड का डाइजेशन हुआ। तो हम जो फूड ले रहे हैं अपने खाने में, उसे क्या, वो क्या हो रहा है, एक कॉन्टीन्यूअस कैनाल, एक कॉन्टीन्यूअस नली है, लगातार एक नली जो हम हमारे शरीर के अंदर, उसके थ्रू हमारा जो फूड है वो पास होता है, जो कहाँ से स्टार्ट होती है, which begins at the buccal cavity and ends at anus. We can call this as alimentary canal. इस कैनाल को हम क्या बोलते हैं, alimentary canal, यानी आहार नली, ठीक है। ये कहाँ से स्टार्ट होती है, बकल कैविटी यानी हमारे माउथ से, और कहाँ ख़त्म होती है लास्ट में, ये जो आपको पर्पल कलर का स्ट्रक्चर या वायलेट कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये क्या है, एनस, यहाँ जाके एंड हो जाती है। तो इसके पार्ट्स कौन कौन से हैं इस alimentary canal के, तो सबसे पहला पार्ट है बकल कैविटी, उसे ही हम ओरल कैविटी या माउथ भी कह देते हैं। नेक्स्ट पार्ट है इसका इसोफिगस। इसोफिगस क्या है, फूड पाइप है, ठीक है। नेक्स्ट है स्टमक, नेक्स्ट स्मॉल इंटेस्टाइन। यहाँ पे जो आपको ऑरेंज कलर का पार्ट दिख रहा है ये है स्मॉल इंटेस्टाइन। ग्रीन कलर का जो पार्ट दिख रहा है ये है लार्ज इंटेस्टाइन, और लास्ट में जो आपको पर्पल कलर का दिख रहा है वो क्या है, एनस। तो ये सारे ऑर्गन्स मिल करके क्या बनाते हैं, alimentary canal, जिसके थ्रू होकर के हमारा फूड डाइजेस्ट होता है, ठीक है। और क्या चीज़ें होती है इस alimentary canal में, कुछ ग्लैंड्स भी इसके साथ जुड़ी होती हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स, लीवर, पैनक्रियाज। यहाँ पे आप देखो माउथ के अंदर हमारा सलाइवरी ग्लैंड प्रेजेंट है। जो सलाइवा आपका सिक्रीट हो रहा है माउथ में, वो किसके थ्रू हो रहा है, सलाइवरी ग्लैंड से। और कौन सी ग्लैंड, ये जो साइड में आपको red colour, dark red colour की दिखाई दे रही है, ये भी एक ग्लैंड है जो डाइजेशन ऑफ फूड में हेल्प करता है। और पैंक्रियाज आपको स्टमक के नीचे दिखाई दे रहा है, छोटा सा ग्लैंड है, ये भी डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट करके डाइजेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो the alimentary canal and the glands together is called digestive system. जब हमने ये पूरा alimentary canal लिया और ग्लैंड्स को कंबाइन कर दिया तो उससे हमारा क्या बन गया, डाइजेस्टिव सिस्टम। तो alimentary canal के कौन-कौन से पार्ट्स देखे आपने, बकल कैविटी, ठीक है, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, और इसके साथ साथ सलाइवरी ग्लैंड, लीवर, पैनक्रियाज, ये सारे जब कंबाइन हो जाते हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम, जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं। डाइजेशन का पूरा प्रोसेस इन्हीं सब के थ्रू होता है।
नेक्स्ट, ये देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है फूड। हमने ये जो ब्लू कलर का आपको ट्रांसफ़र होता हुआ दिख रहा है ना, ये फूड का मैकेनिज्म है। पहले हम अपना फूड च्यू करते हैं यानी कि चबाते हैं, फिर ये फूड हमारे फूड पाइप यानी इसोफिगस में जाता है, इसोफिगस से स्टमक में जाता है, वहाँ फूड का ब्रेकडाउन हो जाता है। स्टमक से ये कहाँ जा रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या हो रहा है? फूड का कंप्लीट ब्रेकडाउन होता है, यानी फूड जो है थोड़ा सा लिक्विडी फॉर्म में आ जाता है, ठीक है। देन स्मॉल इंटेस्टाइन से ये फूड कहाँ जाता है? लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर। यहाँ पे क्या होता है? वाटर ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो जाता है और जो हमारा वेस्ट मटेरियल होता है वो कहाँ चला जाता है? एनस में। तो यानी एब्जॉर्प्शन कहाँ पे हो रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन में और लार्ज इंटेस्टाइन में, और लास्ट में एनस के थ्रू वेस्ट हमारी बॉडी से रिमूव हो जाता है। ये पूरा प्रोसेस हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। So stay tune for next part. Next part में हम क्या डिस्कस करेंगे? पार्ट्स ऑफ alimentary canal को डिटेल में और डाइजेशन कैसे हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर हो रहा है उसे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। So subscribe the channel, hit the bell icon and share with your friends. Thank you.